देखी बच्चो टुड़े वी टिजकाइस दा कंजर्वेशन ओप एनर्जी और इसी की सारे कंजेप्ट आज हम लोग डिसकस करेंगे तो शोंसर पहले बात करते हैं कंजर्वेशन कंजर्वेशन ओप मैकेनिकल एनर्जी ठीक है तोड़े भी डिस्केस दा मेकेनिकल है, मेकेनिकल एनर्जी क्या होती है, कायनेटिक एनर्जी प्लस में पोटेंशियल एनर्जी, कायनेटिक एनर्जी प्लस में पोटेंशियल एनर्जी, मेकेनिकल एनर्जी इन दोनों का सम होती है, कायनेटिक एनर्जी प्लस में पोटेंशि नहीं कमें ऑन फोड़िया नोन पर किया करी चैंछ समस्क्राइव किसी पॉइंट करेंगे तो हम देखेंगे अब हम यह आप यह पूरू करेंगे जह हम उसकी एनर्जी को A पॉइंट पे देखेंगे तब भी वह एनर्जी है B पॉइंट पे देखेंगे तब भी वह एनर्जी हमें मिलेगी और C पे भी वह एनर्जी टोटल एनर्जी तीनो पॉइंट पे क्या रहेगी कंजब रहेगी ठीक है टोटल एनर्जी जो है वो एक दो मिन थोड़ा उसका नेट की प्रोब्लम आ रहे होगी सही हो जाएगा ठीक है टोटल एनर्जी क्या रहेगी बच्चो आपकी कंजब रहेगी ठीक है तो सबसे पहले देखते है at a point at a point a point के उपर देखो क्या आपके पास kinetic energy के a point बेज जीरो a point के उपर kinetic energy के आपकी जीरो क्योंकि body किसमें rest में है लेकिन a point ये reference मानागा a point बेज़ पोटेंशल energy के आपकी mgh हो जाएगी body का mass m है g acceleration due to gravity के का ठीक है तो क्या बन जाएगा total energy kinetic energy plus potential energy तो zero plus mgh तो total energy क्या आई बच्चो mgh आई आपकी total energy क्या आई आपकी mgh आई ठीक है समझाया इतना ठेंक्यू बेटा ठीक है बेटा अब देखो total energy क्या हो जाएगी a point पे mgh हो जाएगी आपकी पास ठीक है अब देखते है total energy at b point total energy at the b point अब b point पर देखो body b point पर किसी velocity v से move करके आई बोड़ी को छोड़ा ठेंक्यू बेटा जब बोड़ी को ऊपर से छोड़ा नीचे तो वह आपके पास नीचे आई आपके पास ठीक है किसी v velocity से यहाँ पर वो move कर रही है ठीक है तो यहाँ पर उसकी कुछ kinetic energy भी होगी और potential energy भी होगी तो at b potential energy क्या हो जाएगी potential energy mg यह कितनी height पर है यह total height h है और यह x है तो यह height कितनी बचे आपकी h minus x तो ground से b point कितनी height पर है h minus x पर तो क्या लिखतोगे h minus x तो यह कि आगे potential energy अब देखो body किसी a point से b point तो किसी velocity से मूँ करके आई है तो हमारे पास velocity निकालते है velocity at b point velocity at b point velocity at b point कितनी हो जाएगी v is equals to v square minus u square is equals to 2g h minus x 2g x कितनी distance मूँ करके आई है x distance body कितनी distance मूँ करके आई है x distance तो u तो 0 initial तो v square किसके बरावर होगे 2g x तो kinetic energy at b कितनी हो जाएगी kinetic energy at b तो kinetic energy क्या आई 1 by 2m v square 1 by 2m v की value 2g x यह x है बिटा 2g x 2 से 2 cancel तो क्या है mg x तो total energy at b तो क्या होगे kinetic energy plus potential energy mg x plus mg h minus x kinetic energy क्या है b point पे mg x potential energy क्या है mg h minus x total energy क्या होगे mg x plus mg h minus mg x mg x mg x मर गया तो क्या मिला total energy at b b point पे total energy क्या है mg h देखो a पे भी potential energy क्या है mg h b पे भी potential energy क्या है mg h और c पे देख लेते हैं ठीक हैं तो c point पे इदार लिख रिएँ देखो add c point add c point c point पे क्या हो जाएगे आपके पास c point पे इदार देखो c पे जब वो finally ground पे गिरेगी c पे जब वो finally ground पे गिरेगी तो velocity क्या हो जाएगी जीरो तो kinetic energy क्या हो गई c पे जब गरांड पे आईगी यहां पे तो यहां पे रेफ्रेंस होगा तो potential energy यहां पे 0 हो जाएगी potential energy कितने हो जाएगी? 0 अब वो V velocity से यहां पे गिरेगी finally बाद में rest में आ जाएगी लेकिन वो V velocity से गिरेगी कितने velocity है वो आपके पास V square इस इकोष व 2GH हो जाएगा अरे यह formula लगाएगे V square माइनस U square 2G यह कितने i से उपर से आ रही है? H i से अब कितने i से आ रही है? H i से 2GH, U 0 हो जाएगा तो kinetic energy कितनी हो जाएगी? 1 by 2 M V square किजगे 2GH रख दो कितना आया? MGH तो total energy at C क्या आई MGH तो C point में पे total energy MGH B point में पे total energy MGH H i और A point में total energy क्या आई MGH that is called Conjuration of Mechanical Energy यह concept क्या बताता है? कि total energy every point पे क्या रहीगी? बच्चो, mechanic energy क्या रहीगी? चब बोड़ी को freely fall करते हैं उपर से जब हम बोड़ी को freely fall करते हैं उपर से, तो total energy क्या रहीगी? आपकी चब रहीगी चब आप उसको A point पे देखो चब आप उसको B point पे देखो चब आप उसको C point पे देखो total energy always कंचो समझ आया बताईए कोई doubt है तो पूछ लीजिए बोलिए माई कॉन करके पूछ लीजिए कोई doubt है तो बच्चो कोई point नहीं समझ आया तो आगे बिटा तो note करिए note कर लीजिए फिर आगे देखिए next ठीक है note कर लीजिए आप देखो आप solid point पे शुरूब ठीक है आप देखो question कैसे पुछे जादे competition में उसके बारे में बात करेंगे पहले हम लोग देखो मैंने आप लोग को जब law of motion का conception जाया था जब मैं अबीडी वगएरा के question करवार थी motion in the vertical circular motion में तो मैं एक formula यूज कर रही थी law of conservation of energy उसको बताती हो क्या होता एक्चुल में वाँ पे आप लोग से जब मैंने motion in the vertical circle के question करवाय थे motion in the vertical circle में तो आपके पास तब आपके पास जो value थी वो क्या थी आपके पास मैंने करवारे थी ki plus ui बराबर kf plus us एक ऐसा formula मैंने बार-बार आप लोग उस्वर यूज करवाय था अब मैं समझाती हूँ actual में इस formula की reality का है क्या कहता है यह हमें थीक है तो देखिए यहां से इसके लिए हमने पड़ा work done work energy theorem according to work energy theorem ठीक है work energy theorem के according क्या कहते है work done by all the forces बराबर changing kinetic energy kf minus ki मैं से इसको देखो यह आया कैसे था आपको यह भी पता होगा work done by all the forces क्या था आपके पास work done by the pseudo force work done by the gravitational force work done by the spring force work done by the sorry force spring force plus और कौन्सा होता था आपके पास normal reaction force ठीक है और frictional force बराबर MA बराबर MA एक उप्याली क्लिया था आप लोगोंने बच्चो dv by dt इसको क्या करा था dx by dx से multiply करते है dx से divide तो यह बन किया था यह v velocity बन की तो v into dv by dx v into dv by dx जब आपने इसको solve करा है यह आपे amp बार निकलो v dv by dx ठीक है work done के लिए क्या करेंगे आप लोग work done work done के लिए क्या करेंगे अब इसको सबको किसके लिए बात करें work done until displacement से क्या करतो होगे multiply work done by the pseudo force plus work done by gravitational force plus work done by spring force plus work done by normal reaction plus work done by frictional force बराबर m into v dv by dx into dx से multiply कर दिया ठीक है यह सब करने की जूरूत नहीं पर यह reality क्या हो reality समझा रहे हो इसके टोटल के लिए क्या करता होगे बच्चों integration कर दोगे dx से dx cancel u से v limit लगा दोगे क्या आगया m v का integration करोगे v square by 2 u2 v limit लगा दो क्या आया 1 by 2m v square minus 1 by 2m v square u square 1 by 2m u square ठीक है तो work done by all the forces work done by all the forces किसके बराबर आया 1 by 2m v square minus 1 by 2m u square इतना note करो एक बार जल्दी से फिर इसको discuss करते हूँ इतना note करी जल्दी से अब हम इस चीज को यह लिख सकते है देखो gravitational force कैसा होता है conservative force spring force कैसा होता है conservative force normal reaction की दोरा work done zero होता है क्यों देखो यह normal reaction जर्नली देखो यह normal reaction ऊपर body इदा डिस्प्लेस हो रही है तो theta इतना बना 90 degree तो work done by the normal reaction क्या बना जर्नली आपका zero ठीक है word done by pixel force कैसा है non conservative force यह कोई reaction force लगा लिया pseudo force है या कोई भी आपका क्या है external force तो मैं इस चीज को ऐसे लिख सकते हूं यहां पे यहां पे यहां पे यहां प्लस वन में यह यूज होता है प्लस टू में आता है electricity ठीक है normal reaction की द्वारा work done माले कितना आपका zero है आपके पास ठीक है तो मैंने इस situation को ऐसे लिख दिया work done by external force plus work done by conservative force plus work done by non conservative force बराबर change in kinetic energy अब देखो बच्चो आप लोगोंने एक situation पढ़ी है एक condition आप लोगोंने study करी है क्या देखिए कि work done आपके पास work done final kinetic energy minus initial kinetic energy बराबर negative of work done by the conservative force तो मैं इस चीज को ऐसे लिख लूँ work done by external force plus work done by non conservative force बराबर kf minus ki minus यह इदर आया wc wc मतला work done by conservative force तो यह minus का wc तो इस minus के wc की जगे मैं यह लिख सकती हूं minus के wc की जगे मैं यह लिख सकती हूं तो क्या बना w external plus non conservative kf minus ki इस पूरे की जगे क्या लिख दिया uf minus ui क्या लिख दिया uf minus ui तो आपके पास यह main formula बना आपके पास यह always true है यह always true है always valid है always valid है always valid हर एक situation में क्या होगा valid होगा आपके पास ठीक है अब जो आप लोग direct यह लिखते हो यह कब लिखते हो कि मांग लिया कि कोई external force भी नहीं है ना ही कोई non conservative force लग रहा है body पे ना कोई frictional force है ना ही कोई external force है तब जब माल लिया कि आपके पास let कि body पे कोई situation ऐसी है जब हम बात करते है वो लगाते भी तबी है इस formula को हम लगाते भी तबी है जब work done by external force plus work done by non conservative force दोनों कहा है जीरो है if work done by external force plus work done by non conservative force के बच्चों जीरो है तब हम क्या कह सकते हैं kf minus ki plus uf minus ui बराबर 0 खिक है इसको देखो उदर ले जाओ kf plus uf बराबर हो गया ki plus ui के हैं समझ आया अब यह formula कब लगाते हैं क्यों लगाते हैं कैसे आया clear वह यह point सबको अब जब आप लोगों मैंने कहा तो भी direct देख लो याद कर लो लेकिन आप समझ आया कि कैसे आया formula बुच्छो आपका ठीक है तो यह दोनों formula याद रखेंगे आपको यह वाला भी और यह वाला भी ठीक है क्योंकि देखो यह कब आया work done by non conservative force plus work done by external force अगर नहीं है तो ओलोड़ी वैसे भी जीरो रख देंगे होगा तो यह तो हमारे पास situation है यह always true है ठीक है और यह से अब कभ लगाते हैं जब work done कोई external force नहीं है नहीं कोई non conservative force लग रहा है बोडी पे तब कहते हैं कि final kinetic total mechanical energy क्या खंजो यह mechanical energy kinetic energy plus potential energy then total mechanical energy always खंजो then total mechanical energy always खंजो note करें इसको फिर numerical देखो इसके देखिए आपके पास कोई ऐसी situation है माले एक बाउल है ठीक है यह note हो हुआ है मैं कि इस्टे को पूरा नहीं लिख रही हूं मैं बस just step समझा रही हूं ठीक है माले आपके पास यह एक बाउल है इस तरीके से यह एक बाउल है ठीक है इस बाउल के अंदर यह कोई edge height है यहां surface यहां से किसी point पे नीचे आ रही है किसी point A से किसी point B तक जा रही है किसी point A से क्या तक जा रही है B तक जा रही है it is rises to the bowl calculate the speed which the bowl push drawn along the bowl ठीक है यह speed बताईए वो speed बताईए जब यह बोल यहां से यहां पे बोच जाएगी bowl को यहां से कितनी speed से खैका जाए कि यह bowl कि आपके पास A इस point से यहांपे पहुच जाए B पे रही होगा तो क्यायाद एक बावल कोई भी बॉल रखी ही इसको यहां से कितनी स्वीड से फोहीड कोई का बी- may बीक्ष जाहें săरपे समूथ है पारता है कोई फ्रिट्षनल रोस नहीक है यहां से कितनी स्वीड से जाहें कि वह आपके पास यहां पर चाहें एलगा से जैसे बोल को यहां रखी को एक्षणल थोड़ी लगा रहे हैं वह आपने आप मुह करेगी यहां से तो वह कितनी वेलोसिटी से जाए कि यहां पर पहुच जाए तो डारेक्ट अम यह कंटिशन लगा सकते हैं कोई एक्षणल नहीं है कोई नोन कंजर्वेटी फोर्ष नहीं तो क्या कह दूंगे मैं यहां से के एक पलस यूए बराबर के आई पलस यूए तो इनिशली तो बोड़ी रेस्ट में हैं तो कारेटिक अनर्जी क्या हो गई जीरो हो गई ठीक है यह सरफेस से यह औरीजन मान देखो जब यहां पहुचेएगी तो ऐसली का थीक है LIKE कितनी हो जाएगी वथ्वान बाए ठीक है अब यहां से हीuchen पर इंच लिये और यहां से यहां हाइड कितनी है H है तो कहले लिख दोगे MGH कितनी है पर जाएगी वह MGH बराबर MGR तो अब इसको कर लो M से M तो क्या हो जाएगा गैंसल व स्केयर क्या हो जाएगा GR-GH तो व स्केयर किसके बरावर हो जाएगा G बार लेलो R-H का अंडरूट तो मौल जब इतनी वेलोसिटी से यहां से यहां पोचेगी तो आपको क्या मिल जाएगी जब वो इतनी वेलोसिटी से जाएगी तो वो B-point पे पोच जाएगी जब वो इतनी वेलोसिटी से जाएगी there it reaches at the point B बताई किलियर हुआ बच्छो या नहीं हुआ बताईए बिटा 1 by 2 2 से मैंटिप्लाई करती है ना उदर अच्छा ये 2 से मैंटिप्लाई कर दो बिटा इदर ठीके ठीके 2 से मैंटिप्लाई हो जाएगा या पर 2 और आ जाएगा अंदर नोट कर लीजिए फिर से बताई एक बार फिर से देख लो एक बार नहीं समझाया तो फिर से बता देती हूँ चलो एक बार फिर से देखो मैं क्यूशन के देखो क्यूशन कह रहा है आपके पास मैं क्यूशन बता देती हूँ आप रहो क्यूशन कह रहा है मैं बोल रहे हुए क्विश्ण को सुन लो एक बद ठीक है एक बोल ओक मास है में इस पुश्ट डाउन दाउन दाउन जाएगी ठीक है अलोंग दाउन दाउन ठीक है और वो यहां जाएगी तो देखो तो अम लिखेंगे टोटल इनरड़ी को किसी वी का की तो की नर्जी का है न उसकेर लाहे है यह हाइड कितनी अच्छो है यहां पर क्या लिखोगे MGH MGH, total energy kinetic energy plus potential energy बराबर, जब वो यहां पर इधर जा रही है ठीक है, तो बोल finally किस में आएगी, rest में आजाएगी तो final energy जीदो, plus यह कितनी हाइड में जा रही है, यह हाइड आर है यह height h नहीं है, यह height आपकी r दे रही है question में ठीक है, तो MGR, answer भई आएगा, मैं उल्टा बोल गई थी पिछली बार question में कुछ और कह रहा हूँ, question में यह कह रहा था, यह velocity से इधर से गई तो वो कितनी भी velocity से जाए, कि यहां पर पहुच जाए, ठीक है तो आपके पास M से M cancel हो जाएगा, answer भई आएगा, V square is equals to GR minus GH into 2, answer भई आएगा बच्चो, V is equals to 2G बार ले लो, HR minus G, R minus H, ठीक है, बोलो clear हो गया, बताओ समझ आया है, फिर बताओ एक बार अरे ऐसे तो मैंने वैसे बहुत कुशन करवाई थे, loud motion में पैंडूलम गया, आया, मू कर रहा है, करवाई थे न ऐसे कुशन कितनी height पर राई जोगा करो, पैंडूलम वाला वे कुशन अभी यह note करो एक बार, और देखो कुशन देखो, पैंडूलम वाले प्रोब्लम देखोウ, पैंडूलम प्रोब्लम देखो साउंड सही आरी है न एक बार देखो पैंडुला प्रोब्लम में लिख देती हूं ठीक है पैंडुला प्रोब्लम देखिए देखो कुशन क्या रविच्चो एक गरल है जिसका मास दे दिया ठीक है तो बड़ा फिलिंग आ जाती मैं जारेट कुशन करती हूं तो लोग किलियर नहीं होता है फंते किलोग्राम मास है अर्य जूला जूल रहे है मतला है एक बार ऐसे एक बार ऐसे थीक है पैज़ी तो शिच्विशन मनेगी वो आशे थी फिर वो ऐसे चली गई ठीक है वह यहां पे चली गई थीक है तो यहां से इतनी हाइड पर चली गई यह एंगल देर है 60 डिग्री लैंज कितनी है 6 मीटर लैंज कितनी है बच्छो 6 मीटर ठीक है यह पर्सन पुल्स दा स्विंग तुश्राइड सो दैट रोप मेक एंगल 60 डिग्री विदा वर्डिकल वट इस दा पोटेंशल नेर हटा दूँ देखो मैं किशन को अटा जीओ तुम वैलोस पूट कर लेना ठीक है मैं सॉलिशन में बदा दत्यों पर पत्राइड परो सारी जब तक कुछ से यह आपके पास ऐसे जूला जूली है स्विंग करेगी ऐसे जाएगी हूँ ठीक है यह एंगल है 60 डिग्री नास है वह जब हो इस हाइड पर पहुचे तो उसकी पोटेंशल नहीं पर वेलोसिटी तो क्या हो जाएगी जीरो जब हो इस पाइंट पर पहुचेगी तो वेलोस दो यह हो जो क्या वन गए यह माइनस एल को सिक्स्टी कि वेलोस तो यह पूरी लेंग भी तो यह होगी तो यह कितना आगे थी मीटर एंज हाइड कितनी आगी आपके पास थी मीटर ठीक है अब देखो अब सिंपल कंसर्ट लगाते हैं कोई एक्ष्नल कोर्स नहीं लग रह नहीं है तो कोई conservation नहीं है friction भी नहीं है तो सीधा लगा सकते हूं मैं final kinetic energy plus initial kinetic energy final potential energy बराबर के आई प्लस में यू आई के आई प्लस में यू आई जब और यहां पे है यह reference है जब और यहां पे है तो आपके पास initially potential energy क्या है आपकी 0 कारेटिक energy क्या हो जाएगी 1 by 2 mb का square ठीक है finally जब और यहां पोची तो final क्या होगी value 0 जीरो ओगी final value क्या होगी आपके पास 0 जब और यहां पोचेगी final potential energy आपसे पूछ रहें क्या पूछ रहें final potential energy तो यू एप की value क्या आई ? 1 by 2 mb का square UF की value कितनी आगी 1 by 2 MB का square ठीक है तो V square हमें निकालना पड़ेगा ठीक है V square को कैसे find out करोगे V square minus U square is equals to 2GH V square is minus U square बराबर 2GH ठीक है तो आपके पास initially किसमें थी rest में V square की value कितनी आजाएगी आपके पास 2GH V square की value कितनी आजाएगी 2GH तो UF कितना आया 1 by 2 M 2GH एई ये इससे concept तो UF is equals to MGH MGH बुक्स में ये concept नहीं समझा रखा आपको उन्होंने direct लिग दिया MGH लेगिन वो MGH कैसे आया concept समझो बच, concept को हम इससे strong रखो बच्चो ठीक है तो क्या बनेगा UF final kinetic energy पूछ रहे है ठीक है तो M मास दे रखा 40 G की value 10 H height आप लोग निकाल चुके 3 मीटर 3 से क्यागा तो multiply तो ये 4 की बारा बारा सो आजाएगा आपके पास Joule तो ये क्या जाएगी final potential energy बताओ समझ आया या नहीं आया बोलिए बिटा समझ आया या नहीं आया या फिर से बताओ एक बर बोलिए मैसिस करिए मिटा ठीक है नोट करिए जल्दी से और देखो अच्छे क्यूशन ये तो मैं बेसिक क्यूशन करवा रही हूँ जो तुमारी anxiety की problems है ठीक है बोड में कभी आई हुई है अब देखो अच्छे solid क्यूशन पर बढ़ते हैं अब अच्छे क्यूशन जो तो competition में जैसे आएंगे उसमे बात करते हैं कुछ क्यूशन की ठीक है अब आपको competition में कुछ क्यूशन spring से भी related आते हैं आटा तो मैं इसको अब क्यूशन देखो next आपका अब आपके पास पहला basic देखो माल या बीगूशन देखते हैं आप पहले यह थोड़ी से आपकी कुछ प्रोब्लम से जो exams में आई ही थी वो discuss करे थी आपके पास क्या है माल यह ball है यह यहाँ से height पे u velocity क्या कि 0 नीचे आई ठीक है तो इसके velocity बदाई कितनी होगी जब यह ball A point से B point पर आज़े तो यह velocity क्या होगी point velocity find velocity m mass है इस ball क्या करोगे इस point पे final kinetic energy final potential energy plus hi tie बराबर initial kinetic energy initial potential energy ठीक है तो देखो finally जो वो यहाँ गिर जाएगी तो potential energy तो क्या हो जाएगी 0 potential energy क्या हो जाएगी 0 ठीक है kinetic energy किसी V velocity से माल यह नीचे आ रही किसी V velocity से क्या आ रही है नीचे आ रही initial kinetic energy क्या 0 क्यों क्योंकि आपके पास वो initially किसमे है rest में है plus final kinetic energy initial kinetic energy वो कितनी है आपके potential energy mgh अरे h height पे है उपर बोल तो potential energy तो कुछ है ना तो वो कितनी है mgh क्या m से m मर गया तो v square बराबर 2gh तो v की value कितनी हागी root 2gh ठीक है एक और question देखिए माल यह spring है एक और question देखिए माल यह बच्चो यह spring है पहले आपने spring को ऐसे पकड़ा हुआ है पहले आपने पहले आपने spring को ऐसे पकड़ा हुआ है उपर जैसे spring ball को ऐसे पकड़ा हुआ है ठीक है तो जब इसको आप छोड़ेंगे जब आप इसको छोड़ेंगे तो यह equilibrium position में आएगी खिच के देखो यह spring है को तुमने ऐसे पकड़ा हुआ या जब आप इसको छोड़ोगे या का एक स्ट्रेंशन आए गा जब आपने इसको छोड़ा तो इसमें कितना इलोंगेशन है देखे कैसी तो वर्गडन क्या हो गया भाई कोई नाई नॉर्मल रेक्शन फोर्स कुछ फोर्स नहीं लग रहा एक्स्ट्रा तो क्या लिखेंगे यहां पर वहीं सिंपल कंसफ डारेक्ट लगा सकते हैं क्यंगे अटहसर क्या वर्सिचा घ्रालं कि जब अब पर्चो फोर्स चेंगे न तो इसमें तो इस सोलेशन वाले केसं की बात नहीं कर से का ψ अला कि कि इसी बच्छे च्छें तो कर सोठेंगे थिपनें रिखेंटर नहीं नंगशान यसानिकि वीवlar सब्सक्रतबू हां इसी बच्चे के माइंड में बात आएगी मैडम छोड़ेंगी तो तो बिल्कुल होता है लेकिन मैं उस केस की बात नहीं करी आप उसलेशन नेगलेजिबल है कुछे मिलेटलो ओसलेशन नेगलेजिबल कोई उसलेशन नेगलेजिबल बस श्प्रिंग को छोड़ा वो कुछ खिची और रस्त में आजए तो फाइनल कारीटी के अनरजी जी रोए इनिशाल कारीटी केश्प्रिंग यहां अग लिए इसको रेफरेंस लेवल मांग रहे जब वह खचाएं तो यहां से किती धला सोकी है हुग एक्स टिस्टेंज के क्या रिपात है वक्टा authors्हिर कि जीरो हैं यहांपे पोटेंशैल अश्वार्जी क्या है जीरो सब्सक्राइज सबक्तितितन पेले रखा जा तो यहां jugar हलें इसके भी उन भैंद आफ्किन बहुत बोटानलय में , अब तो उपर निक वित गिस ऱहां रही है तो किया लगी है अंस्ट फिरीन के निद Lights तो कानिटिक एसे पकड़े वे हो नो तो इनिस्यल कानिटिक एनर्जी जीरो और रेफरेंस यह माना आद इनिस्यल पोटेंशन नर्जी भी जीरो और रेफरेंस यह पर रखे हो यह जा रखे हो यह उसी को रेफरेंस माल लिया तो आपर पोटेंशन नर्जी क्या है जीरो इस आप सोल कर लो, 1 by 2 KX का स्केर बराबर MgX, X से X मर गया, तो आपके पास क्या आ गया, KX बराबर 2Mg, तो X कितना आ गया, 2Mg बाई के, फिर से बताओ एक बाद, देखो, आपने स्प्रिंग को ऐसे पकड़ा हुआ, सुनो, आपने स्प्रिंग को ऐसे पकड़ा हुआ है, ठीक आपने स्प्रिंग को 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 आपन इनिश्यल प profess जीड और इनिश्यल इपकड़ वा तो स्प्रिंग के कानिटी के बीजीडिक जीडिक जीडुक। ्टो प्रींग इसको खिचके आईये स्प्रिंग, तो स्प्रिंग में कुछ पोटेंशल एनर्जी होगी। जब खीचेंगे तो spring क्या करेगी उसको आप वोजी डारेक्से में लाने की कोशिस करेगी तो spring में potential energy कितनी निकाली बताएंगी आपने 1 by 2 k x का square तो spring में potential energy क्या होगी 1 by 2 k x करें spring क्या कर रही उसको ऊपर खीच रही किसी potential energy 1 by 2 k x की square की कान और ये weight की कान फोर्स क्या लगेगा mg तो gravitational potential energy भी होगी spring में यहापर gravitational potential energy भी होगी वो क्या हो जाएगी कितनी height नीचे खीचा mg x कितनी height खीचा वो mg x फिक है तो यहापर जब बात करेंगे तो spring में gravitation potential energy भी होगी और spring potential energy भी होगी बराबर g 혼 इसको solve कर लिया तो स्प्रिंग कितनी खिचेगी 2MG by K स्प्रिंग कितनी खिचेगी 2MG by K बता है ये किलियर हुआ या नहीं वाईपर बोलिए ठीक है नौट कर लीजिए वीडियो लेक्चर को रिपीट करके देख लेना अगर एक बार में ना आये तो ठीक है लीडियो लेक्चर को रिपीट करके देख लेना अगर एक बार में ना आये तो ठीक है नौट कर ये आप देखो कुछ अच्छे किशन देखो कमपेटिशन ही आप अटा दो इसको में नेक्स देखे आपके पास मान लिए आपके पास ये इंकलाइन प्लीई है ये कैसे हैं इंकलाइन प्लीई है यहाँ पे ये एक स्प्रिंग रखो लूही था यह क्या रखी हुई है आपकी एख स्प्रिंग रखी थीर थीक है यहां से एक बलोग था जिसका मास M हिज़िक 252 kg है जिसका मास कितना माले आपका 3 kg है ठीक है यह हाइट भी माले आपकी 3 मीटर है यह height भी माले कितनी है आपकी 3 meter है या hight कह दो इसको hight कह दो इसको hight कह दो जर्णल सोल कर लेते value फिर put करते देख लेना यह angle माले आपके पास ठीकता है यह surface smooth है surface कैसा है smooth है surface कैसा है smooth surface ठीक है यह block जो है यह block आपके पास इससे आके spring से टकराया यह block नीचे आया और आके spring से टकराया तो यह spring compress हो गई यह spring अपनी यह original position थी spring की यह natural थी यह natural थी जो spring रखी भी थी अब यह इससे आके टकराया और यह spring push हो गई यह spring क्या हो गई push हो गई ठीक है कितनी distance इससे एक सिट्विशन देखो यह एक इससे एक सिट्विशन देखो यह एक spring रखी विया ऊपर से कोई मास आया उपर से कोई block नोग करके आया और उस spring से टकराया तो यह spring push हो जाए एक प्रेस हो जाएगा अंदर की तरफ जाए एक मिन एक मिन एक मिन एक मिन हाँ ठीक है एक मिन इसने friction भी तो यह देखो इसमें यह म्यू फ्रिक्शन दे रखा, यह म्यू फ्रिक्शन दे रखा, 0.5, और इस सर्फेस के साथ फ्रिक्शन दे रखा, उसने 0.2, इस सर्फेस के साथ की वैलु दे रखा, उसने 0.2, सर्फेस के साथ कितनी वैलु 0.2, यह हाइड 3 मीटर है, यह बगई देती हूँ, यह एंगल 37 37 degree का है, यह एंगल कितना आपका 37 degree का, मास आपका 3 kg का है, मास आपका यह यह 3 kg का ब्लोग है, यह distance उसने 2 meter दे रखी है, यह distance कितनी दे रखी है, 2 meter दे रखी है आपके पास, ठीक है, तो find the compression, find the compression in the spring, in the spring, when blow, when blow, ओक मास, 3 kg, stuck to the spring, to the spring, अब क्युशन समझे गोड़ा, भी नहीं समझाया होग क्युशन, देखो फिर जा बताते है, मैंने friction भी माल दिया, smooth surface नहीं है, मैंने पूरी condition ले ले एक साथ, यह आपके पास एक surface था, ठीक है, जिसका friction coefficient 0.2 है, यह एक surface है, जिसका friction coefficient 0.5 है, friction दे जिया इस बार, ठीक है, यह block उपर से मूँ करके आया, ठीक है, और यह spring से टकराया, तो यह spring compress होगी, पहले यह originally ऐसे रखियो भी थी, फहले यह spring क्या होगी बच्चो, compress होगी, ठीक है, तो पूछ रहा है, यह spring कितनी compress हो जाएगी, जब यह उपर से आके इस से टकराएगा, तो spring कितनी compress हो जाएगी, आपके बास, क्यूशन समझ आया, क्यूशन के लिए हुआ या नहीं हुआ, क्यूशन के लिए हो गया, अब देखो, क्या करेंगे, अब आपके पार देखो, friction आगया, क्या आगया, friction, तो आपके बार क्या प्रिक्षन है, क्या है, friction है, क्या है, friction है, friction, एक inclined के साथ लगेगा, work done और एक work done horizontal पर, क्या लिकोंगे, work done in inclined, inclined, plus work done in horizontal, ठीक है, by friction, by friction, by friction, by friction, बराबर, kf minus ki, plus uf minus ui, बोलिए बच्चो, ठीक है, अब देखो, या इसको आप ऐसे लेख सकते हैं, इसी चीज़ को देखो, ऐसे भी लिख सकते हैं, ef minus ii, final energy minus initial energy, कैसे लिखेंगे इस बात को, final energy minus initial, अरे एकी दो बात है, kf plus uf लिख दो, final बन गया, minus, अरे इसको ऐसे लिख दो, देखो ऐसे बात हैं से, देखो ऐसे बात हैं से, ये kf, ये uf, लिखा मिल सकते हैं, इसले लिख की रिखा रहें, ये kf, ये uf, तो kf plus uf क्या बन गया है, total energy, और kf plus uf, total energy बन गया, इसी तरह, ki plus ui, ये initial total energy बन गया, ये भी minus, ये minus, तो minus बार लोग लोग, तो ऐसे भी लिखा मिल सकते हैं, इसले लिख के दिखा रहें, ठीक है, अब ने कालते हैं, work time in inclined plane, work done by friction, work done by friction, work done by friction, on inclined plane, on inclined plane, ठीक है, ये distance displacement कुछ भी ये देख लेना, mass है, ये L है, जो भी हो, नहीं पता, मैने L मान लिए, बार किशन में दे रहें क्यों कुछ भी, तो बार बार बार, friction क्या होता है, फ्रिक्शनल पोर्स, इंटू displacement L, फ्रिक्शनल पोर्स इंटू displacement L, जाए बोरी ऐसे मुस करती है, तो फ्रिक्शन किदर लगेगा, तो इसलिए क्या आता है यहां पर माइलस इसलिए यहां पर क्या आएगा माइलस तो प्रिक्षन फोर्स क्या होता है मउन ठीक है और इंक्लाइट प्लेंड पर है तो मून न की वैलू क्या हो जाएगी अरे बार बार बता चुक्की हूँ ये इंकलाइट प्ले ये नॉर्मल ये एमजी यह mg cost hitta तो normal बराबर क्या होता है mg cost hitta normal किसके बराबर होगा mg cost hitta के बराबर होगा या नहीं होगा बताइए normal किसके बराबर होगा mg cost hitta के बराबर होगा clear तो देखें यहां से अब अब मैं इसको इधर से अटा रही हूँ ये लिग लिए होगा अब आपके पास क्या आया यहां से वरक डाल बाई क्या निकाल रहे थी इंक्लाइड पे तो वरक डाल इन इंक्लाइड कितना आया म्यू माइनस म्यू अमजी कोस थिट्टा इंटू डिस्प्लेस्मेंट अल इंटु डिस्प्लेस्मेंट एल ठीक है अब ये म्यू दे रहा आपको म्यू दे रहा 0.2 मास दे रहा था 3 किलोग्राम जी की वैलु 10 ठीक है कोस्ट कितना दे रहा 37 डिगरी कोस्ट कितना 37 डिगरी ठीक है एल डिस्स उसन दे रहा चाहिए स्याद L निकाल लो या अपके पास नहीं दे, L दे रखी क्यूशन में मैं देख लिए तुम्हें उबल क्यूशन में L उसने आपको L उसने उसको 5 मीटर दे रखी आपको L कितनी या 5 है L कितनी आपकी 5 है तो put कर देजी तो यह कितना आजाएगा minus 0.2 into 3 into 10 cos 37 cos 37 cos 37 कितना होता है यह 5 यह 3, यह 4 cos 37 4 by 5 कितना हो जाएगा 4 by 5 into 5 यह solve कर लो बच्चों यहां से तो 5 से cancel यह नहीं भी दे रखी होती नहीं तो आप लिकाल सकते थे L by H करके L by H करके निकाल सकते थे यह 3 दे रखी है ना इसलिए ठीक है तो यह 2 बच्चों यह देख लें आप लोग तो यह 5 से 5 cancel तो यह बना आपका 2 by 10 into 3 into 10 into 4 10 से 10 भी cancel 4 कि 12 और 12 और दूनी 24 आगे कितना आगे work done in inclined माइनस का 24 जूल बताओ इतना समझ आया या नहीं आया बताओ इतना बताओ बस बताओ यह बच्चों इतना किलियर हुआ या नहीं हुआ फिर से बताओ work done by inclined फ्रिक्शनल फोर्स होगा ठीक है मुव एमजी यह सब वैलू पूट करती तो बताओ इंक्लेंड आगया अब निकालें यह work done on horizontal surface यह इतना नोट करो फिर निकालते हैं work done on horizontal surface इतना नोट करिये अब देखो मैं इसको अटार्यू यहां से यह सब अटार्यू में यहां से ठीक है अब निकालते हैं work done on horizontal surface work done जब वो यहां आएगी फिर वो ऐसे मूँ करेगी तो फ्रिक्शन पर और और यह बता होगा फ्रिक्शन की द्वारा क्योंकि यह surface भी कहड़ा है work done by work done by frictional force frictional force on horizontal on horizontal ठीक है तो frictional force की द्वारा horizontal की द्वारा करदे निकाल है तो वहीं करेंगे माइनस जब को बोड़े ऐसे मूँ करेगी तो frictional force ऐसे मूँ करेगा act into distance distance देखो यह 2 meter plus x यहां तक जाएगा ना compress होके तो पूरी distance यहां से आदेख की कितनी होगी 2 plus x वह यह तो 2 थी यहां से फिर वह x आगे push हुआ तो क्या लिखोगे 2 plus x 2 plus x frictional force original surface पे क्या होगा mu n n की value mg यह normal और यह mg simple surface पे plane surface पे n बराबर mg हो जाएगा ठीक है तो क्या बन जाएगा mu mg put कर यह बच्चो burden by friction or horizontal minus mg into 2 plus x ठीक है burden by friction horizontal m mass दे रखा है कितना आप्ते पास m mass अदाय मी रफ लो यह mass भी आप्ते पास 3 था यह 3 into g g की value 10 ठीक है यह ही आके टकरा रहा है यहां पे ठीक है तो 3 into 1 second यह कितना अजएगा 3 into 10 3 into 10 3 into 10 into 2 plus x कितना आगे 3 into 10 into 2 plus x ठीक है अजए एक बाइ फिर से देख लीजिए यह आपने क्या निकाला यहां से burden by horizontal surface burden by inclined पे कितना निकाला था 24 burden on inclined surface पे कितना निकाला था 24 तो यहां पे देखो simple concept यह था burden by inclined plus burden horizontal kf plus uf minus ki plus ui ठीक है तो inclined पे minus 24 horizontal पे इतना ठीक है is equals to final kinetic energy जब वो spring पे जाके push होगा तो zero final kinetic energy कितनी हो जाएगी zero ठीक है final spring में potential energy तो होगी 1 by 2 kx का square 1 by 2 kx का square ठीक है बन जैकी मिटा लेकिन यह surface में रखा हुआ है यहां पे तो surface में gravity के कान कोई potential energy नहीं होगी उसी surface पे रखा हुआ है तो यही level है तो यह potential energy के जीरो है क्योंकि इसी को reference मानदा हुआ है तो यहां पे yuk है आपका potential energy by gravity के जीरो है ठीक है minus initially body rest पे रखी नहीं यहां पे तो जीरो initial potential energy है कुछ mgh initial कुछ potential energy है body की mgh तो यह सब value यहां पूट कर ली तो इसको solve कर रहा दी quadratic equation बनगी यह क्या बनगी quadratic equation इसको solve कर लेना minus b plus minus b square minus 4 ac से तो यह आपका answer आजाएगा ठीक है बच्चो इसकी कुछ अच्छे solid equation next video lecture में और भी करवाँगी यह एक ही कुछ नवाज तो आपका ठीक है